हेलो एवरीवन, मैं अनीता ठाकुर और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Political Science का चैप्टर थर्ड का जो टॉपिक है कंस्ट्रेंट्स ऑन American Power की कौन कौन सी पाबंदियाँ जो थी वो अमेरिका की पावर के ऊपर लगाई गई थी, कौन कौन सी लिमिटेशंस लगाई गई थी ताकि उसकी पावर को मेंटेन किया जा सके। जैसे कि आप लोगों को पता है हिस्ट्री में हम लोगों ने बहुत सारे ऐसी स्टोरीज़ पढ़ी हैं, ऐसी आ, मतलब पास में ऐसे कुछ अंपायर्स के बारे में पढ़ा है कि उन अंपायर्स का डिक्लाइन जो है वो खुद से ही होता है, मतलब उसमें कुछ शॉर्टकमिंग्स होती हैं, कुछ लिमिटेशंस होती हैं जिसकी वजह वो क्या हो जाते हैं, डिक्लाइन हो जाते हैं, मतलब उनका अंत हो जाता है। उसी तरह से देखा जाए अगर तो यूएस के ऊपर भी कुछ कंस्ट्रेंट्स थी, उसकी सबसे बड़ी जो बिगेस्ट कंस्ट्रेंट थी अमेरिकन हेजेमनी पे वो उसके अंदर से ही आई थी, मतलब उसका जो सिस्टम था उस सिस्टम के हार्ट से बिलोंग करती थी, मतलब ये जितनी भी लिमिटेशंस थी they all are belong from the American system, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे बताया गया है हार्ट ऑफ हेजेमनी का मतलब क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए एक प्रॉपर बॉडी है तो उस बॉडी में कुछ शॉर्टकमिंग्स भी होती हैं जिसकी वजह से वो क्या करता है, उस बॉडी की प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं होती है। सो यही कारण था कि American Power जो थी उसके ऊपर कंस्ट्रेंट्स भी थी जिसकी वजह से वो डिक्लाइन भी हो रहा था, ठीक है। और जब यहाँ पे बताया गया जैसे कि हम लोग बात करें मेन कि अमेरिकन जो हेजेमनी थी उसके ऊपर कितनी कंस्ट्रेंट्स थी, तो अमेरिकन हेजेमनी जो थी उसके ऊपर थ्री टाइप्स ऑफ कंस्ट्रेंट थी, मतलब थ्री कंस्ट्रेंट्स जो थी वो वर्किंग में थी। अमेरिका की पावर के ऊपर लगाई गई थी कि अमेरिका अपनी पावर जो है वो एक्सेसिवली किसी के ऊपर यूज़ ना करे जिससे कि वर्ल्ड को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो हैं वो फेस करनी पड़ सकती हैं। और सबसे पहली बात ये कि ये जो कंस्ट्रेंट्स थी वो नाइन इलेवन जब ये मतलब ऑपरेशन हुआ था या अटैक हुआ था उस टाइम पर भी ऑपरेट करी गई थी। Then उसके बाद यहाँ पर देखा गया अब ये जो मतलब आ, क्या बोलते हैं कंस्ट्रेंट्स जो थी वो day by day slow down होती जा रही थी, उनकी वर्किंग जो थी वो इतनी स्मूथली नहीं चल रही थी, जिसकी वजह पे हम लोग बोल सकते हैं कि इन कंस्ट्रेंट्स को दोबारा अप्लाई जो था वो करना ज़रूरी था। So first constraint is, first बताई गई है यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल आर्किटेक्चर। इंस्टीट्यूशनल आर्किटेक्चर का मतलब क्या हुआ कि फर्स्ट कंस्ट्रेंट जो थी उसके यूएस में जितने भी इंस्टीट्यूशंस थे उन इंस्टीट्यूशंस पर लगाई गई थी। तो अगर हम लोग बात करें अमेरिकन स्टेट की तो वहाँ का जो एक system of division of power, मैंने आप लोगों को कितनी बार बताया है, लास्ट जब आप, जब आप लोग इलेवेंथ स्टैंडर्ड में थे तब भी मैंने आप लोगों को बताया था डिवीज़न ऑफ पावर जो है वो सिर्फ और सिर्फ थ्री ऑर्गन्स में ही होता है, और वो थ्री ऑर्गन्स कौन से होते हैं, पता है किसी को? हाँ बताना मुझे कमेंट सेक्शन में। तो three organs of the government जो है वो कौन से हैं? Legislature, executive and executive judiciary, ठीक है। ये थ्री, तीन जो हैं उनके बीच में डिवीज़न ऑफ पावर होती है, मतलब पावर जो है वो इक्वल बेसिस पर डिस्ट्रीब्यूटेड होती है अमंग थ्री ऑर्गन्स। और ये तीनों किसके ऑर्गन्स होते हैं? गवर्नमेंट के ऑर्गन्स होते हैं, जो एक दूसरे की पावर को टाइम टू टाइम क्या करते रहते हैं, चेकआउट करते रहते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को पता चल गया कि ये डिवीज़न ऑफ पावर कहाँ पे है, ब्रांचेस ऑफ गवर्नमेंट, जो मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुकी हूँ, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट या फिर बहुत ही सिग्निफिकेंट रोल जो है वो प्ले करते हैं अमेरिकन सिस्टम में। तो ये जो तीनों ऑर्गन्स हैं, जैसे लेजिस्लेचर है, एग्जीक्यूटिव है और जुडिशरी है, इन तीनों का सेपरेट वर्क है और ये जो सेपरेट वर्क है वो एक दूसरे के वर्किंग में अड़चन नहीं पैदा करते, बल्कि अगर कोई एक्सेसिवली पावर को यूज़ करना चाहे तो उसको क्या करते रहते हैं, ये चेक्स करते रहते हैं, मतलब उस पर ब्रेक्स लगाते रहते हैं ताकि कोई भी क्या ना कर सके। जैसे यूएस, जैसे मतलब अगर हम लोग बात करें एग्जीक्यूटिव की, तो एग्जीक्यूटिव में कौन होते हैं, मिनिस्टर्स होते हैं, है ना। तो मिनिस्टर्स जो हैं वो मिलिट्री पावर को एक्सेसिवली यूज़ ना कर सके, इसके लिए वो क्या करते हैं, उनके ऊपर ये जो ब्रांचेस हैं वो क्या करते हैं, एक कंस्ट्रेंट लगाते हैं। क्लियर है first constraint. And the second constraint is कि ये क्या है, American Power के ऊपर सेकंड कंस्ट्रेंट लगाई गई है domestic in nature. Domestic in nature का मतलब क्या हुआ कि जितनी भी इसके स्टेम्स हैं, मतलब जो भी इसकी, अ, हम लोग बोल सकते हैं, जो भी इसकी स्ट्रीम्स हैं जहाँ से इसको प्रॉपर सपोर्ट मिलती है सोसाइटी से, तो वो कहीं ना कहीं आप लोगों को मैंने इसी चैप्टर में पढ़ाया था, जब हम लोगों ने लास्ट चैप्टर में भी डिस्कस किया था, जब हम लोगों ने पेरिस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट की बात करी थी, ओपन माइंडेड की। और यहाँ पर वही चीज़ आ गई है कि ये जो स्टेम सिस्टम है इनका, या फिर हम लोग बोल सकते हैं लोग जो हैं वो ओपनली हर एक चीज़ को एक्सप्रेस कर देते हैं, जिससे अमेरिकन सोसाइटी जो है वो ओपन माइंडेड है। तो उसके बाद हम लोग ये बता सकते हैं, जबकि ये सारे लोग जो हैं वो अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस कर सकते हैं, तो उसके बाद यहाँ पे क्या बताया गया, मास मीडिया जो है वो क्या करता है, time to time in public opinion के ऊपर सर्टन इम्पोजिशंस लगाता है, certain laws, rules and regulations मतलब अप्लाई करता है, जिससे कि ये लोग जो हैं वो अपने आइडियाज़ को सिर्फ और सिर्फ उतना ही एक्सप्रेस करें जिससे किसी का हार्म ना हो, ठीक है। और प्रमोट करते हैं पर्टिकुलर पर्सपेक्टिव को जो कि डोमेस्टिक पब्लिक ओपिनियन को प्रोत्साहन दे, उनको और ज़्यादा बढ़ावा दे, ठीक है। और यूएस को मेंटेन्ड एक पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो प्रोवाइड किया जा सके। उसके बाद अगर हम लोग बात करें डीप स्केप्टिसिज्म है इसका। डीप स्केप्टिसिज्म का मतलब क्या हुआ कि एक डाउट सा होता रहता है इस पर, एक हमेशा सस्पेशन में रखा जाता है इसको कि इसके जितने भी पर्पसेस हैं, जितने भी मेथड्स ऑफ गवर्नमेंट है, उनके ऊपर हमेशा डाउट है कि ये किसके वेलफेयर के लिए ये वर्किंग जो है वो चलाई जा रही है। क्या इसमें लेजिस्लेचर का फ़ायदा है, क्या इसमें एग्जीक्यूटिव का फ़ायदा है या जुडिशरी का फ़ायदा है। पॉपुलेशन जो है जब भी उनको किसी भी तरह का डाउट होता है तो वो क्या करते हैं, वो डिस्कस करते हैं और अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस करते हैं थ्रू मास मीडिया। क्लियर है? Then उसके बाद यहाँ पे क्या बताया गया, ये पॉलिटिकल कल्चर को भी इन्हेंस करते हैं और जिससे कि हम लोग ये बोल सकते हैं कि ये बहुत लंबे समय तक हम लोग बोल सकते हैं मिलिट्री एक्शन को देखते सुनते रहते हैं और उसके बाद जब उनको लगता है कि हाँ अब ये जो मिलिट्री एक्शन लिया जा रहा है उससे कहीं ना कहीं हमारी डिग्निटी हर्ट होगी, हमें कहीं ना कहीं हार्म हो सकता है, so they can express their views. ये थी आप लोगों की सेकेंड कंस्ट्रेंट। और जो आप लोगों की थर्ड कंस्ट्रेंट है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है कि थर्ड कंस्ट्रेंट जो है वो यूएस पर क्या है। वो थर्ड कंस्ट्रेंट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो ये बताया गया है कि एक ऑर्गेनाइजेशन जो है वो क्या है इंटरनेशनल लेवल पे, जिसको नाम दिया गया है नाटो, मतलब नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। वो क्या करती है, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है यूएस हेजेमनी में। कैसे? क्योंकि वो क्या करती है कि मॉडरेट का मतलब क्या होता है, कीप्स ऑन चेकिंग, ठीक है। वो चेक करती रहती है कि American Power जो है उसको किस लेवल तक एक्सरसाइज किया जाए और उसको अपनी पावर को मेंटेन रखना है, ठीक है। और ये जो नाटो है वो क्या है, एक कब फॉर्म किया गया था नाटो को, 1949 में। कितनी स्टेट्स थी इसमें, 12 स्टेट्स थी, क्लियर है। और ये जो नाटो ऑर्गेनाइजेशन थी इसमें क्या बोला गया था, इसमें हेड कौन था? इसका हेड जो था वो यूएस था, ठीक है। और ये ऑर्गेनाइजेशन किसके द्वारा बनाई गई थी? वेस्टर्न अलायंस के द्वारा बनाई गई थी, जिसमें उन्होंने किसको मतलब डिफीट करना था? यूएसएसआर को डिफीट करना था। अब यूएस जो है वो इनॉर्मसली इंटरेस्टेड है, वो एक ही चीज़ में देखता रहता है कि मुझे क्या करना है, अलायंसेस ऑफ डेमोक्रेसी, मतलब मुझे ऐसे ग्रुप्स फॉर्म करने हैं, ऐसी डेमोक्रेसी से, ऐसे डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ के अलायंस फॉर्म करने हैं, ऐसी डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ के ग्रुप्स बनाने हैं जो किसको ओबे करती हैं, मार्केट इकोनॉमीज़ को ओबे करती हैं, मतलब जिनका मेरी आइडियोलॉजी के साथ लिंक है, जो मेरी तरह प्राइवेटाइजेशन को, इंडस्ट्रियलाइजेशन को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं, उनके साथ मुझे क्या करना है, अपना अलायंस फॉर्म करना है, जिससे मैं और ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकूँ, पावरफुल हो सकूँ, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर क्या किया गया, नाटो के साथ उन्होंने अलायंस फॉर्म करी, जिससे कि वो क्या, नाटो जो है वो क्या करता है, उनके ऊपर उनकी पावर को चेक करता रहता है कि अगर वो एक हेजमन कंट्री है, एक कंट्रोल डोमिनेंट कंट्री है या डोमिनेंट नेशन है, तो वो कहीं एक्सेसिवली अपनी पावर को यूज़ तो नहीं कर रहा, जिससे दूसरे नेशंस जो हैं वो सप्रेस हो रहे हों, ठीक है। और यही सब था कंस्ट्रेंट्स ऑन American Power, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। Thanks for listening and may God bless you all.